दोस्तो अगर आप लोग M.A. करना चाहते हो तो इस वीडियो को आप लोग जरूर देखें ये वीडियो आपके लिए बहुत यूसफुल होने वाली है जैसे कि आप लोग इसकीन पर देख पा रहे हैं हमने कुछ टॉपिक्स लिए हैं जैसे कि M.A. किस सब्जेक्ट से करें M.A. किन-किन सब्जेक्ट से कर सकते हैं regular and private दो मोड से M.A. होता है दोनों ही मोड में M.A. में कौन-कौन सब्जेक्ट होती है कौन-कौन सी सब्जेक्ट आप लोग ले सकते है M.A. किस सब्जेक्ट से करना अच्छा रहेगा ठीक है ये सबी टॉपिक रहने वाले है M.A. अगर आप लोग करना चाते हो तो इस वीडियो को लास तक जरूर देखिएगा आपके लिए बहुत ही useful सावित ये वीडियो होगी तो दोस्तो सबसे बहुत हम बात करेंगे M.A. किन-किन सब्जेक्ट से कर सकते हैं किन-किन सब्जेक्ट से कर सकते हैं तो देखिए M.A. आप दो टाइप से कर सकते हैं पहला रेगुलर टाइप से आप लोग M.A. कर सकते हो दूसरा प्राइवेट टाइप से आप लोग M.A. कर सकते हो तो आप लोग वही subject ले सकते हो जो आपके last year में थी ठीक है यज़सा आपने B.A. किया B.A. last year में आपके पास दो subject होती है तो दो subject में से कोई आप लोग एक subject ले सकते हो MA में ठीक है माई लिजएके आपके B.A. third year में history और geography है तो इन दो subject में से ही आपको एक subject लेनी होगी regular से MA करने के लिए ठीक है आप लोग समझ गये होंगे अगर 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 आप लोग private से करते हो MA तो private में आप लोग कोई भी subject ले सकते हो ठीक है जो subject आप लेना चाहो वो subject ले सकते हो private से MA करने के लिए प्राइवेट में ऐसा कोई सी नहीं है कि जो सब्जेक्ट आपके बास लास्टेर में हो वही होनी चाहिए प्राइवेट में आप लोग कोई भी सब्जेक्ट ले सकते हो प्राइवेट में कुछ उनिवर्सिटी के अंदर प्रैक्टिकल सब्जेक्ट नहीं होती है बाकी कुछ उनिवस्टी इन प्रैक्टिकल सब्जेक्ट भी होती है प्राइवेट इन प्रैक्टिकल सब्जेक्ट कम होती है तो इसका मतलब भी है कि प्राइवेट में आप लोग प्रैक्टिकल सब्जेक्ट नहीं ले सकते और बाकी जो भी सब्जेक्ट है political science economics बगरा कोई भी subject आप लोग डे सकते हो ठीक है तो जिस भी subject से आप लोग करना चाहो private से उस subject से आप लोग MA कर सकते हो जबकि regular से अगर आप लोग MA कर रहे हो तो केवल उनी subject से कर पाऊगे जो आपके पास last year में थी उन दो subject में से ही आपको कोई एक subject लेनी होगी बात करते हैं कि MA में कौन-कौन सी subject होती है तो MA में आपका history, geography, political science, economics और आपका sociology इसके लावा mathematics से भी आप लोग MA कर सकते हो home science से MA कर सकते हो और भी भहुत सी subject इससे आप लोग MA कर सकते हो जैसे कि आपका psychology बगर हो गई इससे भी आप लोग MA कर सकते हो तो मैंने आपको बता दिया कि अगर आप लोग private से MA करना चाहो तो किसी भी subject से इन में से कर सकते हो ठीक है और अगर regular से करना हो तो उन subject से ही करोगे जो आपके पास BA last year में होगी उन दो में से ही कोई एक subject लेनी होगी ये बहुत सी university के अंदर है ठीक है तो आप लोग आई हो पुस समझी का होगे अब आगे MA के subject से करना अच्छा रहेगा MA के subject से करना अच्छा रहेगा ये आपके interest पर depend करेगा आपको कौन सी subject में interest है कौन सी subject आपको पढ़ना अच्छा लगता है किसमें आप लोग ज़्यादा knowledge लेना चाहोगे कुछ popular subject में आपको बताता हूँ कि MA में कुछ popular subject कौन कौन सी है तो MA में कुछ popular subject है जैसे कि आपका एक हो गई sociology और एक हो गई आपका economics, history काफी popular है और political science काफी popular subject है ये subject काफी popular है MA में ठीक है तो I hope के आपको सबकी समझ में आ गया होगा आप लोग किसी भी एक subject से MA कर सकते हो एक subject के फिर चार paper subjective type के होगा जिसमें return paper होगा और एक आपका practical बाइबा type का होगा total 5 paper होगे आपके regular में भी private में ठीक है private में साल में एक बार exam होगे और regular में एक साल में दो बार exam होगे तो आप लोग देख सकते हैं आपको जिस भी type से MA करना हो regular type से या फिर private type से आप लोग को किस university से MA करना है ये भी आप लोग बता सकते हैं और किस अबस्थी के और अपने university के नाम भी और आपकी university के अंदर प्राइवेट या फिर रेग्लर के ऐडमिशन हो रहे होंगे तो आपको हम बता देंगे बाकि कभी होते हैं तो ये प्राइवेट के ऐडमिशन आपका अक्टॉवर से सुरू होते हैं अक्टॉवर, नौमबर, दिसंबर, जनबरी, फरवरी, मार्स तक होते हैं और regular के admission माई से start होते हैं माई जून जुलाई अगास सितंबर अक्टूबर तक होते हैं ठीक है यह time है private regular के admission होने का तो आपको किस type से किस university के अंदर admission कराना है में करना है आपको आप लोग कमेंट करके अपनी इनवस्टी के नाम और अपने type का नाम regular private बता सकते हैं तो थैंक्स फोवचिं इस वीडियो